आज मैं बताने वाली हूँ आपको एक ऐसा फर्टिलाइजर जिसको डालने के बाद आपके प्लांट में बहुत ही तेजी से ग्रोथ होगी और प्लांट बहुत घना होगा साथ ही उसमें बहुत ज्यादा मात्रा में फूल और फल आएंगे प्लांट कोई सा भी हो चाहे वो वेजटेवल प्लांट हो या फिर हमारे फ्लारिंग प्लांट हो किसी भी तरह के प्लांट में ये फर्टिलाइजर आप यूज कर सकते हैं और बिल्कुल फ्री का होममेड चैविक फर्टिलाइजर है बनाना भी बहुत आसान है और इसके किसी भी तरह का हो अपनी बहुत तेजी से ग्रोथ करता है तो संद् laptop डेना बहुत भर्म भर्पूर्वीय। नाइटोजन, फॉस्फोरस, पोटेशियम से वरपूर, एनपीकी के अलावा इसमें केलशियम, आइरन, मैगनीशियम, मैगनीज, कॉपर, सेलिनियम, सारे तरह के बिटामिन, अमीनो एसेड्स, मिनरल सारे आपको मिल जाएंगे और आप अपने प्लांट को इस फर्टिलाइज हो, आप उस हिसाब से बना लीजिए, और इसके साथ ही इसमें एक और चीज डलेगी, वह है ये गुड़, गुड़ को मैने थोड़ा सा मैश कर लिया है, जिससे ये पानी में जल्दी से घुल जाए, तो हमारा फर्टिलाइजर जल्दी तैयार होगा, अब मैं क्या करती हू आप से आप ऐलो वेरा की लीफ यूज कर सकते हैं, साथ ही मटर के चिल्के यूज कर सकते हैं, यहां पर मेरे पास मटर के चिल्के कम से कम 200 ग्राम मटर के चिल्के हैं, और यदि आप मुठी से माप करते हैं, तो पास से 6 मुठ्टियां इस चिल्कों की हो जाएंगी, तो इन इसे गुड़ बेक्टिरिया डेबलप करने के- लिए इसमें हम यह गुड़ का यूज करेंगे तो आप इस गुड़ को भोलकर भी डाल सकती हैं इस तरह से आप मैश करके डाल दें इसके बाद इसमें हम पानी भर देंगे इनको इस तरह से भरने के बाद अच्छी तरह से मिक्स करके आप धकन लगा के तीन दिन के लिए इसे रख देना है तो मैं तीन दिन के लिए रखती हूँ तीन दिन के बाद मैं बताती हूँ कि आपको इसको कैसे यूज करना है फैंस तीन दिन वाद देखते हैं हमारे फर्टी लाइजर का क्या हाल है तो आप इस फर्टी लाइजर को देख Thousand a टिर्टी लाइजर है आप इसको देख पा रहे होँगे ये क्योंकि ये जेल है जेल से थोड़ा सा चिपचिपआ हो जाता है तो इसमें हमें आपको जितना हमारा यह फर्टिलाइजर इसको चान लेना है और उसी मात्रा में हमें इसमें साधा पानी मिलाना है मैंने इसमें इतनी मात्रा में पानी मिला लिया है और अब इसको हम हमारे प्लांट की स्वैल में दे देंगे friends बहुत ही शक्ति साली fertilizer है आप इसे मंत में एक बार जरूर यूज करें और अपने प्लांट पर फर्क देखें